फिलाल नौरात्री का सीजन चल रहा है, नौरातरी में बहुत लोग व्रते हैं, तो आज हम लोग बना हैं व्रत स्पेशल साभूदाने की चीला और यह जो चीला है ना यह बहुत ही इंस्टरंट है, ना तो वैह ब ही इंस्टरंट है ना ही कुछ करने के जुरूदाने मुम्फली को हम लोग क्या करेंगे हलका सा बहुन लें गयार किया हूं तो बहुनने के लिए 2018 अदिए अच्छ प्रण बहुन करें ने उकाっ पहले इनकाल लें हमारी मुम्फली को बहुन दोकी को आफ करे हैं तो व्योग दें हमारे अब हैSP 15 मिंशी का बुनीवी मूमफली को और इसकी दरदरा पेश्ट तयार करेंगे तो यह हमारी जो पाउडर है वह बन गी है देख सकते हैं उसके बाद में यह जो पाउडर है इसको हम लोग एक प्लेट में डालेंगे इस तरह से उसके बाद में इसमें ही हाप क्लास के करीब पानी डाले और इन्हें अच्छी तरह से भीगने दें दुसरी तरफ हम लोग आलू बॉइल किये हें चीला के लिए तो यह आलू को कारें अच्छी तरह से कदुकस कर ले इसके बाद में हम लोग लिए हैं यह साबौ दाना पो यह मै यह उस,"नवे ढूल के पाउडर करना में आलू को डाला है। आप ज़नी से प्लेट के बाल inappropriate करेफंगे हैं वरत के लिए हैं पुर्ट गोड़ करें लोग ऑफ प्लेट के करीब दो में तो नामक भाण na नमकirst के दृओ Stunden यह वुरत के लिए हैं इसलिए हम लोग क्या किया हैं इसमें इससे इंधा गंधा नमक डाले हैं उसके बाद में इसमें हरी मिर्ची डाले आधा हरी मिर्ची बचा देंगे ताकि हम लोग चटनी बना सके ति यह मैंने हरी मिर्ची डाली हूं बारी कटके और इसमें हरी धनिया छोड़ा थानिय बचा ले ताकि हम लोग चेटणी में उसके बार नें पाने ढ़िक है पी नौर्मली चीला की जूब धेती है वह इस तरह से बनाना है तो आप देख सकते हैं मारी जो पेश्ट है वह तैयार हो गई यह जूब पेश्ट है इस बह।र बहुत तैयर करते हैं बिल्कुल उसी तरह से होना चीए उसके बाद में क्या करें इसमें हाफ टेबड स्पून के करिब जीरा डाले हम भरी मीर्ची जो आधा बचा के रखे थे वह डाले इसमें हम जोच com जौड़ घनिया इदेखी इस तरह से और हरी धनियां हरी मिर्चिको अच्छी तरह से बून लेना है इसके बाद में हम लोग जो मुभली की पेज्ट पावडर तयार करे दिवेजु कर रखे थे पाणी डालके तो वह पानी वाली मुभली डाले और इने अच्छी तरह से पका लेना है बहुत व्रत के लिए बना रहे हैं इसलिए संदागंदा नमक डाले और फिर से एक मिनिट पका ले तो एक मिनिट हो गया है क्यास को बंद कर दे और चटनी को निकाले तो आप देख सकते हैं कि अच्छी तरह से बन गई है दूसरी तरह हमारी जो पेस्ट है वह तयार हो गई मैंने फ जो पेस्ट है तो पेस्ट को डाले चमस की सायता से इस तरह से और यह जो पेस्ट है उसको फैला लेना है पुरी तवा भर बहुत ज्यादा नहीं जितना साइज से यह उतना फैला ले और इनको अच्छी तरह से ढग कर कम से कम एक से दो मिनिट लो मीडियम गैस में अच्छ अची तरह से फिर पका ले तो हमारी दोनों तरब से मैंने पका ली हूँ मतलब कि अलटा बलटा कर इसके बाद में长 अच्छीchio तरह से फोल्ड कर लें देखे दे आप देख सकते हैं कितने अची तरह से बन गई सक बाद कर लिए और बागी के जो चीला है न हम लोग इसी तरह से बना लेंगे देखें इस तरह से बना लें हमारी पूरे चीले जो है वो बन गया है आप देख सकते हैं कितना सुन्दर लग रहा है साथ में हमारे चटनी भी बन गई है चटनी भी आप देख सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद